जय हिंद। आज है 22 फरवरी 2024 और 22 फरवरी 2024 से बनने वाले सभी महत्वपूर्ण Current Affairs के क्वेश्चन के बारे में जानेंगे और उससे जुड़ी जो भी अन्य जानकारी होगी उसको भी जानेंगे। तो पहला क्वेश्चन है कि यूपी ग्लोबल समिट कहाँ आयोजित किया गया है? तो ये ऑप्शन ए, ऑप्शन ए लखनऊ में आयोजित किया गया है। अब ये यूपी की बात है तो यूपी के बारे में भी जान लेते हैं। यूपी के सीएम कौन है? योगी आदित्यनाथ। और यूपी के राज्यपाल कौन है? आनंदीबेन पटेल। यूपी से कुछ और भी क्वेश्चन पूछ लेता है, जैसे कि वहाँ की राजकीय भाषा, दो राजकीय भाषा है यूपी में, एक हिंदी है और दूसरा उर्दू है। उर्दू को कब अपनाया गया था? तो उन्नीस सौ नवासी में द्वितीय राजकीय भाषा के रूप में अपनाया गया था। और कुछ और अब जानकारियाँ हैं, जैसे कि राजकीय पशु, यूपी का राजकीय पशु क्या है? बारहसिंघा। और यूपी का राजकीय पक्षी क्या है? सारस या क्रौच। यूपी का राजकीय वृक्ष क्या है? अशोक। ये भी जो अभी यूपी पुलिस का जो एग्जाम हुआ है उसमें पूछा था कि यूपी का राजकीय वृक्ष क्या है, तो अशोक है। यूपी का पुष्प क्या है? राजकीय पुष्प क्या है? तो पलाश या टेसू। और यूपी का राजकीय खेल क्या है? हॉकी। इतनी जानकारियाँ यूपी के बारे में जान याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत किस देश के साथ अपनी व्यापार को 2030 तक दोगुना कर देगा? तो भारत ग्रीस के साथ, ऑप्शन सी है Greece, option D, sorry option D है ग्रीस के साथ मिलकर 2030 तक अपनी व्यापार को दोगुना कर देगा। अब ऐसा क्यों हुआ है? तो अभी जो दिल्ली में हुआ है रायसीना वार्ता हुआ है, उसके जो मुख्य अतिथि थे करियाकोस मित्सा मित्सोताकिस, वो ग्रीस के प्रधानमंत्री हैं। उन्होंने ये कहा कि भारत और ग्रीस 2030 तक अपनी जो व्यापार है, आपसी व्यापार, उसको दोगुना कर देगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत ने सीमावर्ती क्षेत्र में शांति के लिए किस देश के साथ कोर कमांडर की इक्कीसवीं दौर की बैठक की है? तो अभी ऑप्शन सी है, ऑप्शन सी उत्तर है ऑप्शन सी चीन के साथ। किसके साथ? चीन के साथ। अब चीन के साथ हुआ है तो चीन के बारे में जान लेते हैं। चीन के राष्ट्रपति कौन है? Xi Jinping, father of corona. और चीन की राजधानी क्या है? बीजिंग। चीन की मुद्रा क्या है? युआन। युआन को रेनमिनबी के नाम से भी जाना जाता है। युआन को रेनमिनबी के नाम से भी जाना जाता है। अगला क्वेश्चन है, जनजाति विद्यार्थियों पर सार्वजनिक स्वास्थ्य के लिए किस प्रकार के उपचार का प्रयोग किया जाएगा? तो ये ऑप्शन ए है, ऑप्शन ए आयुर्वेदिक उपचार का प्रयोग किया जाएगा। अब ऐसा क्यों हुआ है? तो केंद्रीय आयुष मंत्री सर्बानंद सोनोवाल तथा जनजाति कार्य मंत्री अर्जुन मुंडा ने इस घोषणा की पहल की है और उन्होंने कहा है कि छः से बारहवीं क्लास के, छवीं क्लास से लेकर बारहवीं क्लास के बच्चों का आयुर्वेदिक उपचार होगा और ये कुपोषण, एनीमिया तथा सिकल सेल जैसे रोगों का उपचार किया जाएगा इस माध्यम से। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, हाल ही में सकम्मा सरक्का मेडाराम जतरा उत्सव किस समुदाय के लोगों ने मनाया है? तो ये ऑप्शन सी है, ऑप्शन सी जनजाति लोगों ने। जनजाति लोगों का ये सबसे बड़ा उत्सव होता है, सबसे बड़ा वार्षिक उत्सव होता है। अभी ये जनजाति लोगों ने मनाया है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। हाल ही में किस जाने माने अधिवक्ता का निधन हो गया है? तो ऑप्शन डी एस नरीमन का, एस नरीमन का निधन हो गया है। पंचानवे वर्ष की उम्र में इनका निधन हुआ है। अब ये कौन है, ये कौन थे? तो इन, ये भारत सरकार का 1972 से 75 के बीच महाधिवक्ता पद पर कार्य किए थे। भारत सरकार के आपातकाल लगाने की वजह से ये अपने पद से त्याग दे दिए थे। अगला क्वेश्चन देखते हैं। India Europe business and sustainability conclave कहाँ आयोजित हुआ है? तो ऑप्शन डी नई दिल्ली में। कहाँ आयोजित हुआ है? नई दिल्ली में। <clears throat> इसका संबोधन वाणिज्य और उद्योग मंत्री पीयूष गोयल ने किया है। किसने किया है? वाणिज्य एवं उद्योग मंत्री पीयूष गोयल ने किया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। आंध्र प्रदेश के विशाखापट्टनम में नौसैनिक युद्धाभ्यास किस नाम से हो रहा है? तो आंध्र प्रदेश का जो नौसैनिक युद्धाभ्यास हो रहा है वो मिलन नाम से हो रहा है। इसमें 50 से अधिक देशों के नौसेना भाग लिया है। ये जो युद्धाभ्यास होता है अलग अलग नामों से होता है। जैसे भारत, यही ऑप्शन ए है, जैसे धर्म गार्डियन, तो भारत और जापान के बीच में जो युद्धाभ्यास होता है तो उसको धर्म गार्डियन कहा जाता है। और ऑप्शन बी जो है वज्र प्रहार, भारत और अमेरिका के बीच में जो थल सेना है उसका जो युद्धाभ्यास होता है तो उसको वज्र प्रहार नाम से जाना जाता है। और ऑप्शन डी जो है हैंड इन हैंड, भारत और चाइना के बीच में जो युद्धाभ्यास होता है उसको हैंड इन हैंड नाम से जाना जाता है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। गुवाहाटी में हो रहे खेलो इंडिया विश्वविद्यालय खेल में किस विश्वविद्यालय ने पुरुष के बास्केटबॉल खेल में स्वर्ण पदक जीता है? तो अभी ये जो गुवाहाटी में हो रहा है खेलो इंडिया विश्वविद्यालय, उसमें स्वर्ण पदक पंजाब विश्वविद्यालय ने जीता है। किसने जीता है? पंजाब विश्वविद्यालय ने। पंजाब विश्वविद्यालय ने मद्रास विश्वविद्यालय को हराकर स्वर्ण पदक जीता है। दूसरे नंबर पर मद्रास विश्वविद्यालय रहा है और तीसरे नंबर पर जैन विश्वविद्यालय रहा है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। खेलो इंडिया शीतकालीन खेल के चौथे संस्करण का उद्घाटन कहाँ हुआ है? तो ऑप्शन ए, ऑप्शन ए गुलमर्ग में, जम्मू कश्मीर के गुलमर्ग में हुआ है। और इसका उद्घाटन जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल मनोज सिन्हा ने किया है। किसने किया है? जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल मनोज सिन्हा ने किया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं।
मानव मंदिर का ब्रांड एम्बेसडर किससे बनाया गया है? तो ऑप्शन सी विवेक अग्निहोत्री को मानव मंदिर का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। अब ये कौन है? तो ये एक विख्यात फिल्म निर्माता और निर्देशक हैं विवेक अग्निहोत्री। अब ये मंदिर कहाँ पे है? मानव मंदिर, तो ये मंदिर सोलन जिला के कोठू में स्थित है। कहाँ पे? सोलन जिला के कोठू में स्थित है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, पोत निर्माण एवं अनुरक्षण कार्यशाला का आयोजन कहाँ हुआ है? तो ये नई दिल्ली में हुआ। कहाँ हुआ है? नई दिल्ली में हुआ है। तो आज के ये Current Affairs के कुछ क्वेश्चन थे जिसको याद रखिएगा। जय हिंद।